विक्रम सिंह राजपूत की गोलीकांड का खुलासा जल्द ही होने वाला है। जिस तरीके से डॉ. राजीव कुमार का नाम आया और उसके बाद जो है पूरी तरीके से पुलिस जो है पहले उन्हें पूछताछ के लिए थाने लाई थी, लेकिन अब जो है फिर एक बार रात में उनकी पत्नी और डॉ. राजीव कुमार को, जो जेडीयू के चिकित्सक प्रकोष्ठ के उपाध्यक्ष थे, और उन्हें पद से हटा दिया गया। और इस वक्त जो तस्वीरें निकल करके साफ आ रही है, उन्हें महिला थाना लाया गया था और महिला थाने में ही अभी पूछताछ जारी है और कुछ घंटों के बाद जो है इसका खुलासा भी हो जाएगा। Patna के एसएसपी और सिटी एसपी के नेतृत्व में जो लगातार पूछताछ की जा रही है और अब राजीव कुमार को पुलिस जो है वो इसी थाने में रखी हुई है और तीन शूटर का नाम आ रहा है, जिसमें तीन, एक जिंदा कारतूस और एक पिस्टन और जो है हथियार समेत तीन शूटर को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस मामले में पुलिस जो है जल्द ही उद्भेदन करेगी, क्योंकि जिस तरीके से विक्रम सिंह राजपूत को गोली मारा गया था, पांच गोलियां सीने में मारी गई थी, लेकिन वो बच गया और सीधे तौर पर पीएमसीएच में उसकी इलाज चल रही है, जिसमें कई खुलासे उन्होंने किया। खुशबू को लेकर उनके लव और सेक्स जैसे संबंध बताए जा रहे हैं, जिसका उद्भेदन बस कुछ घंटों के बाद जो है पुलिस करेगी और इस मामले पर कई खुलासे सामने आएंगे। क्योंकि जिस तरीके से राजीव जो डॉक्टर हैं वो जेडीयू चिकित्सक प्रकोष्ठ के उपाध्यक्ष बताए जा रहे हैं, लेकिन जैसे ही नाम उनका आया तो जेडीयू के तमाम जो बड़े नेता हैं उन्हें पद से हटा दिया और उसके बाद जो है पूरी तरीके से राजनीतिक गलियारों में भी सियासत इसको लेकर पूरी तरीके से गर्म हो गई। इस वक्त जो तस्वीरें हैं वो महिला थाने की है और महिला थाने में ही खुशबू को रखा गया है। खुशबू करीबन ग्यारह हजार कॉल्स डिटेल निकाले गए हैं खुशबू और विक्रम के साथ बातचीत का। पूरी तस्वीर जो है वो भी वायरल हो गई है और जो डॉ. राजीव हैं उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर तमाम बातें लिखी हैं और कहा है कि पुलिस से पहले मीडिया ने सारी बातें को उद्भेदन कर दिया है। तो अभी जो है स्पष्ट हो जाएगा बस कुछ घंटों के बाद कि इस मामले में पुलिस किन किन को गिरफ्तार की है। तीन शूटरों को गिरफ्तार किया गया है और तीनों शूटर अभी पुलिस कस्टडी में हैं, लेकिन अब देखना ये होगा कि पुलिस इस मामले में क्या-क्या खुलासा करती है, क्योंकि हाई प्रोफाइल मर्डर है और इस हाई प्रोफाइल मर्डर करने की कोशिश की गई, लेकिन विक्रम इसमें बच गया। तीन शूटर को तीन लाख रुपए लगभग दिए गए थे इस हत्या करने के लिए, लेकिन इसके बाद जो है पुलिस क्या कुछ अपडेट आता है वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन एसएसपी और सिटी एसपी के नेतृत्व में जल्द ही इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी बस कुछ घंटों के बाद, और पूरी तरीके से ये उद्भेदन हो जाएगा कि इसमें तीन लाख रुपए लिए गए थे, इसे विक्रम को मौत की नींद सुलाने के लिए, लेकिन विक्रम बच गया और विक्रम की इलाज पीएमसीएच में चल रही है। और विक्रम जो है वो बांका जिला का रहने वाला है, लेकिन अभी किराए के मकान में मैं Patna के नाला रोड इलाके में रहता है। और उस जब वो जिम के लिए जा रहा था तभी सुबह के वक्त जो है उसे पांच गोलियां मारी गई थी और उसके बाद जो है वो वहीं पर गिर गया था और स्थानीय लोगों की मदद से उसे पीएमसीएच इलाज के लिए भेजा गया था। अब जल्द ही पुलिस इस मामले पर खुलासा करेगी। तीन शूटरों के साथ डॉ. राजीव को गिरफ्तार किया गया है और उनकी पत्नी खुशबू, जिसके साथ नाजायज संबंध विक्रम को बताया जा रहा है। तमाम ऐसी अपडेट के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.